हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I am very sure आप सब बेहतरीन हैं। आ, तो ये एक एडवाइजरी जारी की है ICSI ने आ, उस चीज़ को लेकर जो चीज़ अभी ट्विटर पे ट्रेंड हो रही है, cancel C A C S exam, और क्योंकि बच्चे जो हैं सच में बहुत ज़्यादा चिंतित हैं अपने भविष्य को लेके, अपनी हेल्थ को लेके, और इस कारण मतलब इमोशंस में आकर बच्चे ऐसा आ, वो कर रहे हैं, मतलब ट्विटर पे लिख रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, और जितने लोग वो लोगों को बच्चे जानते हैं उन सबको टैग कर रहे हैं, जो भी उनको लगता है कि ये भैया हमको रिलीफ दे सकता है उसको टैग कर रहे हैं। तो अब इस चीज़ में ऐसा है कि एक नोटिस भेजा गया है, एक एडवाइजरी जारी की गई है, और उस एडवाइजरी के थ्रू बताया गया है कि भाई पहले पैराग्राफ में तो इन्होंने क्लियर किया है कि जो हमने पहले भी एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल किए, मतलब पोस्टपोन किए। दूसरे में अगर आगे बढ़ जाएँ तो आगे तो ये कहा जा रहा है कि सेकंड पैराग्राफ में अगर आप आएँ तो सेकंड पैराग्राफ में ये कहा जा रहा है कि कुछ टीचर, कुछ ICSI के मेंबर्स हैं, कुछ स्टूडेंट्स हैं जो बहुत पूरी तरह से कह रहे हैं कि भाई एग्ज़ाम को जो है कैंसिल कर दो या जो भी है। अब बच्चों यहाँ पे मैं एक ही चीज़ बोलूँगा, चलिए तो यहाँ पे तो और जो है minister of corporate affairs, prime minister, home minister को ये बच्चे क्या कर रहे हैं, टैग कर रहे हैं। और तो कहीं ना कहीं ये जो रिमार्क्स हैं वो जो स्टूडेंट, जो टीचर्स ऐसा कर रहे हैं, जो कई स्टूडेंट ऐसा कर रहे हैं, इससे बच्चे जो हैं डीमोटिवेट हो रहे हैं पढ़ाई के लिए। तो ऐसा उन्होंने ऐसा एडवाइजरी जा, जारी किया है, ठीक है, कि भाई मतलब जो टीचर्स हैं या जो भी है यूट्यूब के माध्यम से, सोशल मीडिया से के माध्यम से बच्चों को डीमोटिवेट करने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है बच्चों। उसके बाद तीसरी बात में उन्होंने कहा है कि भाई इस सिचुएशन में जो है फैसला जो है बच्चों के हित में लिया जाएगा और कोई भी कसर नहीं छोड़ी जाएगी कि हम बच्चों की मदद ना करें, मतलब हम जितने पॉसिबल स्टेप्स हैं हमारी जो मदर इंस्टीट्यूट है वो लेगी। उसके बाद एक थोड़ा सा चेतावनी एकदम लीगल टाइप से, एकदम प्यार से कंबल में आ, मतलब एकदम प्यार से चेतावनी देने की कोशिश की गई है कि भाई ये सारी हरकतें जो हैं वो जो हैं वायलेट करती हैं ICSI की गाइडलाइंस को। चलिए तो मुझे बताइए ये तीनों हरकतें क्या हैं। तो सबसे पहली चीज़ है, तो पहली चीज़ ये है कि आप ये कह रहे हैं कि आप कहीं ना कहीं ऐसा कोशिश कर रहे हैं, आप लोगों के, आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ICSI जो है वो अपने स्टेक होल्डर्स को, मतलब ऐसा ऐसा चलाया जा रहा है कि ICSI अपने स्टेक होल्डर को बराबर सर्विस नहीं देगी, आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। उसके बाद आप ये भी दिखा रहे हैं कि आप जो ICSI के प्रेसिडेंट हैं या फिर सीनियर मैनेजमेंट, आप उनको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो पहले तीन चीज़ें ध्यान दीजिए। पहले में आप क्या कर रहे हैं, आप अंडरमाइन कर रहे हैं, आप कम करके आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि प्रॉपर डिलीवर, रिजल्ट डिलीवर करने में इंस्टीट्यूट नाकामयाब है, आप कहीं ये बता रहे हैं। दूसरी चीज़ आप ये बता रहे हैं कि आप क्रिटिसिज्म कर रहे हैं ओपनली सीनियर मैनेजमेंट का, प्रेसिडेंट का, और कहीं ना कहीं आप ये दिखा रहे हैं कि उनके पास, मतलब आप उनकी अथॉरिटी को कम दिखा के आ, बताने की कोशिश कर रहे हैं। और तीसरा, आप ICSI के मेंबर से ऑफिस बेरर को हैरेस कर रहे हैं। तो बच्चों, सबसे पहली चीज़ तो आप सावधान रहें, क्योंकि ICSI जो हमारी मदर इंस्टीट्यूट है वो सच में बहुत अच्छी है, अपने बच्चों का ख्याल रखती है, डेफिनेटली वो कुछ अच्छा करेगी। लेकिन मैं एक चीज़ बता दूं कि ये तीन चीज़ें, मैं एक ही छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि अगर एक छोटा सा बच्चा अपनी मम्मी से क्या बोलता है कि मम्मा मेरे को ज़ोर से भूख लगी है, प्लीज़ मुझे खाना दो, ठीक है, या फिर मम्मा मेरी तबीयत ख़राब है, प्लीज़ मुझे डॉक्टर के पास लेके चलो, ठीक है। अब बच्चा तो रिक्वेस्ट कर रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, कर रहा है, मम्मा नहीं मान रही है, या फिर मम्मा का को, को, कोई और काम है, कोई और उसको किसी और को ध्यान देना है, तो मम्मा मान नहीं रही, तो बच्चा रोता रहता है, रोता रहता है। फिर एक दिन घर पे छः सात गेस्ट आते हैं तो भी बच्चा रोना बंद नहीं करता और रोता ही रहता है। तो फिर मम्मा का दिमाग ख़राब आता है, होता है। फिर जब पापा घर पे आते हैं तो मम्मा बोलती है कि ये लोगों के सामने, you know, चार लोगों के सामने मेरी इज्जत नहीं करता और ये तमीज़ से बात नहीं करता और ये वो है। अरे आप बच्चे की तो प्रॉब्लम समझो, बच्चे को भूख लग रही है। तो कहने का मतलब ये है कि प्लीज़ ICSI हमारी मदर इंस्टीट्यूट है, वो बहुत अच्छा करती है अपने बच्चों के साथ, और हम बच्चे जो हैं वो क्या कर सकते हैं, ICSI से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, और हम सब लोग अपने अपने तरीक़ों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं। Students ने भी बहुत अच्छा तरीके से रिक्वेस्ट की है, बट मैं हमेशा एक ही चीज़ बोलूँगा कि प्लीज़ ये तीनों चीज़ें आप ICSI के प्रेसिडेंट के बारे में, उन सीनियर मैनेजमेंट के बारे में, या फिर आप ऐसा बिल्कुल भी पब्लिक को यह ना दिखाएं कि आप ICSI जो है वो प्रॉपर रिजल्ट्स डिलीवर नहीं कर पा रही है, या फिर ICSI के किसी मेंबर को या फिर किसी ऑफिस बेरर को आप बिल्कुल भी हैरेस मत कीजिए। और हम बच्चे लोग, मेरे ख्याल से बहुत सारे बच्चे इस चीज़ को समझते हैं और उन्होंने नहीं किया है, बट स्टिल ICSI आपको एक तरह से प्यार समझा रही है कि ऐसा मत कीजिए। तो बच्चों मैं एक ही चीज़ बोलूँगा कि yes, you have the right to request. अगर आपको रिक्वेस्ट करना है एकदम डिसेंट तरीके से प्यार से रिक्वेस्ट कीजिए, जैसा कि मैं कर रहा हूँ पिछले तीन दिनों से, और रिक्वेस्ट करने में कोई गलत नहीं है। और सबसे बड़ी बात, जहाँ की बात रही कि बच्चे डीमोटिवेटेड हैं, तो मैं पहले इस चीज़ में क्लियर कर दूँ कि हाँ, बच्चे तो डीमोटिवेटेड हैं, सर पे अगर बीमारी का ख़तरा है, मौत का ख़तरा है और सिचुएशन ऐसी गंभीर है, न्यूज़ में देखो तो साला चक्कर आने लगता है न्यूज़ देख के, साला ऐसा लगता है कभी-कभी न्यूज़ देख के, एक बार कोरोना का सोचा तो अपनी सांस बंद हो जाती है कि यार साला मेरे को तो कोरोना नहीं है। तो ऐसी स्थिति में बच्चा ऑलरेडी डीमोटिवेटेड है, तो आशा की किरण तो मेरे हिसाब से तभी आएगी जब कुछ अच्छा माकूल फैसला लिया जाएगा कि एग्ज़ाम को कैंसिल कर दिया जाए। तो मेरे हिसाब से let's see, हम बस रिक्वेस्ट कर रहे हैं, और I believe request करना आ, कहीं से भी ये नहीं है कि आप ICSI की सर्विस पे आप सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं, या फिर उनके प्रेसिडेंट की अथॉरिटी को आप नीचा दिखा रहे हैं, या फिर आप किसी मेंबर की आ, आ, मेंबर को आप पब्लिक के प्लेटफॉर्म पे आप बुरा भला कह रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। रिक्वेस्ट आप कर सकते हैं, क्योंकि बच्चा, बच्चे को अगर भूख लगी तो अपनी मम्मा से ही रिक्वेस्ट करेगा और किसी बाहर से वाले से रिक्वेस्ट नहीं करेगा। तो प्लीज़ अगेन हम गुजारिश यही करेंगे कि भाई एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल होने चाहिए, और गुजारिश करना मेरे हिसाब से गलत नहीं है। तो बच्चों, but please maintain a decency, हमारी मदर इंस्टीट्यूट है वो हम बच्चों का बहुत अच्छे से ख्याल रखेगी। Thank you so much बच्चों, thank you so much.